एटा जिले से बड़ी खबर है। शहर के निदौली रोड स्थित एक झोला छाप के क्लिनिक पर इलाज के दौरान एक युवक की मौत होने का मामला सामने आया है। इस मौत के बाद परिजनों ने यहां पर जमकर हंगामा काटा है और सबको सड़क पर रखकर मार्ग जाम कर दिया। इतना ही नहीं, रोड पर लगातार चल रहे हंगामे के बीच पथराव भी हुआ है। इस दौरान पत्थर लगने से एसडीएम सदर शिव कुमार जी जख्मी हुए हैं। कोतवाली देहात क्षेत्र के गांव बारथर निवासी बलिस्टर सिंह ने बताया कि उसके भाई अरविंद को सोमवार को शरीर पर खुजली की समस्या हुई। इस पर शाम के समय निर्दौली रोड स्थित एक क्लिनिक पर ले गए। यहाँ चिकित्सक ने एक इंजेक्शन लगा दिया, जिसके बाद अवनीश अचेत होकर गिर पड़ा। उसे मेडिकल कॉलेज ले गए, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं सबको लेकर वापस क्लिनिक पर पहुंचे, तब तक झोला छाप ताले लगाकर भाग चुका था। उसके बाद आक्रोशित लोगों ने सबको निदौली रोड पर ही रख दिया और बल्ली लगाकर करीब 7 बजे यातायात जाम कर दिया। सूचना मिलने पर सीओ सिटी कालू सिंह कोतवाली नगर और कोतवाली देहात के पुलिस बल के साथ पहुंचे। उन्होंने परिजनों को समझाने की कोशिश की और कहा कि तहरीर लिखकर दो, मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन आक्रोशित लोग पहले आरोपी को गिरफ्तार करने की मांग पर अड़े रहे। हमारे सहयोगी सोनू यादव के अनुसार सीएमओ डॉक्टर उमेश कुमार त्रिपाठी ने बताया है कि मामले की जांच कराएंगे। आखिर क्लिनिक पर कौन चिकित्सक इलाज कर रहा था? यदि अपंजीकृत और अवैध रूप से यह अस्पताल चल रहा था तो इसको सील कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। आप देख रहे हैं द दस्तक 24।